बेरोजगारी बढ़ा हुआ है इसके लिए RJD के साथ रहना भी चुरूँ अभी जो भी होगा RJD के साथ उसा कट बठाना होगा सही होगा फिर कट बंदन टूटेगा फिर पबलीक ध्यान बठाकेगा इसके चलते जहां है उहें पर रहना चाहिए देखिए उनका उत्तम तो RJD बिहार का है उन्हीं के साथ अच्छा है क्योंकि आज के जो भी सिस्टम है नितीश की में सारा करप्ट हो चुका है मैं हूं मुकेश कुमार आप देख रहे हैं बिहार इंसोट हमारे साथ कुछ लोग है आए हम जानते हैं कि नितीश कुमार को RJD के साथ जाना अच्छा है या BJP के साथ रहना अच्छा है आए मेरे साथ कुछ लोग है उनसे हम बात करते हैं अच्छी बताईए कि नितीस कुमार को भाज़पा के साथ रहना अच्छा या आरज़डी के साथ जाना अच्छा है आरज़डी के साथ जाना अच्छा है अच्छी बताईए कि नितीस कुमार को भीज़पा के साथ रहना अच्छा है या आरज़डी के साथ जाना अच्छा है अच्छी बताईए कि नितीस कुमार को भाज़पा के साथ रहना अच्छा है या आरज़डी को साजाना अच्छा है क्योंकि फिर जाएगा राज़ड के पास फिर भाट के चलाएगा फिर कट्वंदन टूटेगा फिर आप अबली कर ध्यान बटकेगा इसके चलते जहां है उहें पर रहना चाहिए यहां पर आपके पसंद से क्या होना चाहिए होना तो चाहिए सर सरकार में पदलाव आरज़डी होना चाहिए आरज़डी के साथ जाना चाहिए एक बार मोका नितिश जी तेज्यस्वी जादब को दे ज्यादा अच्छा है ने जिवक्षण है अगर मालिक भाजपा के साथ है तो क्या दिकत है दिकत तो नहीं है सर लेक तमाम लोग की राय जाने कुछ लोग का कहना है ज्यादा तर लोग का कहना है कि आरज़डी के साथ नितिश कुमार को ज्यादा अच्छा रहेगा जबकि कुछ लोग का कहना कि ने जहां है वहीं रहना उनके लिए ज्यादा बेहतर है बेरोजगार ही बढ़ा हुआ है इसके लिए RJD के साथ रहना भी जो भी होगा RJD के साथ उसा कट बठाना होगा सही होगा फिर कट बंदन टूटेगा फिर पबलीक ध्यान बठाकेगा इसके चलते जहां है उहें पर रहना चाहिए देखिए उनका उत्ता में तो RJD बिहार का है उन्हीं के साथ अच्छा है क्योंकि आज के जो भी सिस्टाम है नितिसकी में सारा करप्ट हो चुका है